Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे OMEPRAZOLE MEDICINE के बारे में। तो ये मेडिकेशंस के BASIC USE के बारे में हम सीखेंगे और करेंगे उसकी डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी। तो expert LECTURE by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being in 2 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं study material, test series, VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो क्लियर करते हैं OMEPRAZOLE MEDICINE के बारे में। तो इसके अंदर जो मेन सॉल्ट कंपोजिशन है कि अलग अलग ब्रांड नेम से तो ये ओमेप्राजोल जो है वो मार्केट के अंदर अवेलेबल की, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि डॉक्टर रेड्डीज का ये जो प्रोडक्ट है ओमी जेड करके है, तो उसके अंदर जो सॉल्ट कंपोजिशन है वो है ओमेप्राजोल मैग्नीशियम। तो ओमेप्राजोल के अलग अलग जो कंपनीज उसका जो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो सभी के ब्रांड नेम्स अलग अलग होते हैं, बट मेन आपको जो याद रखना है वो है उसका सॉल्ट कंपोजिशन की जो है ओमेप्राजोल मैग्नीशियम। और ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है PHARMACOLOGY के अंदर कि जिसको हम कहते हैं proton pump inhibitors, कि पीपीआईज जो कहे जाते हैं proton pump inhibitors. तो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर क्लास का ये फेमस मेडिकेशन है। एंड उसका जो हम कोई काम देखें तो वो क्या करता है, डिक्रीज करता है production of a stomach acid. तो ओमेप्राजोल का मेन जो बेसिक काम जो है ये मेडिकेशन का, कि ये मेडिकेशन लेने के बाद आपके बॉडी के अंदर क्या इफेक्ट होती है, तो डिक्रीज करवाती है स्टमक एसिड के प्रोडक्शन को by inhibiting the proton pump, की जो प्रोटॉन पंप होते हैं उनको इनहिबिट करके ये मेडिकेशन अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देती है। और उसको ओरली लिया जाता है बाय माउथ, कि उसके जो टैबलेट्स अवेलेबल होते हैं, कैप्सूल्स होते हैं। फिर उसका जो इंजेक्शन है वो intravenously as well as intramuscularly भी दिया जाता है। और ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, तो इसका सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना चाहिए, because आगे हम जानेंगे कि कौन से कंडीशन में यह यूज़ होता है और साथ में आपको ध्यान रखना पड़ता है कि कौन से कॉन्ट्रा इंडिकेशन से SIDE EFFECTS वगैरह क्या होते हैं। तो जानते हैं डिटेल में अब OMEPRAZOLE MEDICINE के बारे में। तो उसके टैबलेट्स आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जिसकी स्ट्रेंथ है 40 मिलीग्राम की, जो डॉक्टर रेड्डीज का प्रोडक्ट देख सकते हैं। फिर साथ में आपने ये Omee-D के ये जो टैबलेट्स देख सकते हैं, सॉरी कैप्सूल्स वगैरह, तो ये Omee-D के जो कैप्सूल्स है कि जिसके अंदर भी सॉल्ट कंपोजिशन जो एक फेमस है वो है ओमेप्राजोल ही है और साथ में डोमपेरिडोन है।
तो ये जो कॉम्बिनेशन मेडिकेशन है उसका मैं आपको समझा था कि ओमिप्राजोल तो आपको पता चल गया है कि वो proton pump inhibitor है, बट डॉमपेरिडोन के बारे में अभी मैंने आपको समझाया था कि जब हमने नॉजिया वॉमिटिंग के मेडिकेशंस के बारे में सीखा था तो उसमें डॉमपेरिडोन आया था कि जो नॉजिया की कंडीशन एंड समझो कि किसी को वॉमिटिंग वगैरह होते हैं तो उसको भी ट्रीट करते थे। जब आप Omee-D मेडिसिन लेते हैं कि जिसके अंदर ओमिप्राजोल भी है, डॉमपेरिडोन भी है, तो वो एसिड तो कम करता ही आपकी बॉडी के अंदर एसिड प्रोडक्शन, बट साथों साथ समझो कि एसिडिटी के कारण आपको नॉजिया वॉमिटिंग भी होते हैं तो वो भी ट्रीट करने में हेल्प करेगा। तो ये हो गया उसके टैबलेट एंड कैप्सूल। फिर उसके इंजेक्शन्स भी अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो लायोफिलाइज पाउडर दिया जाता है और उसके साथ स्टराइल वाटर फॉर इंजेक्शन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो ओमिप्राजोल का जो इंजेक्शन है 40 मिलीग्राम के अंदर, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उसका लायोफिलाइज पाउडर होता है इसके अंदर और साथ में ये स्टराइल वाटर दिया जाता है और ये स्टराइल वाटर को यूज़ करके आप जो है वो उसका इंजेक्शन फॉर्म जो है वो तैयार कर सकते हैं। तो ये भी यूजुअली 40 मिलीग्राम के अंदर अवेलेबल होता है। तो आगे हम डोज जानेंगे तो उसमें मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। अब जमते हैं उसके BASIC USE की, आपको उसका कॉन्सेप्ट पता है कि ओमेप्राजोल क्या करता है, स्टमक के अंदर रहा जो एसिड है, स्टमक एसिड, उसका जो प्रोडक्शन है वो करता है इनहिबिट। कि बाजू के अंदर आप डायग्राम के अंदर देखें तो स्टमक एसिड के जो प्रोडक्शन है उसको करता है डिक्रीज कर देता है, कम कर देता है। तो यहाँ पे देखो इसोफेगस, स्टमक, फिर स्पिंचर वगैरह आप देख सकते हैं। फिर ये हेल्दी कंडीशन है और यहाँ तक आप देख सकते हैं ये एसिड है कि जो एक नॉर्मल स्थिति के अंदर हम देख सकते हैं, और ये एसिड ऊपर की ओर नहीं आएगा because ये जो स्पिंचर है वो बंद है, जिससे ये, ये वाला एसिड ऊपर की ओर रिफ्लेक्स नहीं करता। जबकि जीईआरडी के जो पेशेंट्स होते हैं, गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिसीज, तो ये स्पिंचर हमेशा ओपन रहता है, जिससे ये एसिड जो है वो ऊपर की ओर चढ़ता जाता है और समझो कि एसिड ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है तो वो और ऊपर की तरफ आ जाएगा आपकी इसोफेगस के अंदर। उसी तरह से पेप्टिक अल्सर के अंदर भी क्या होता है, एसिड ज़्यादा प्रोड्यूस होने के कारण ये जो आपके जो लाइनिंग्स होते हैं स्टमक के वो डैमेज होते हैं कि वहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये स्टमक एसिड जो है वो एक्सेस होने के कारण वहाँ पे अल्सर फॉर्म हुआ आप देख सकते हैं। तो ऐसे बीमारियाँ कि जिसके अंदर एसिड प्रोडक्शन ज़्यादा होते हैं और उसके कारण आपको अल्सर हो चुका है या फिर अल्सर होने के चांसेस है ज़्यादा एसिडिटी के कारण, तो पेप्टिक अल्सर डिसीज़ को ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। जीआरडी के लिए भी यूज़ किया जाता है। Excess stomach acid production, Zollinger Ellison syndrome, relieve the symptoms of acid reflux, duodenal ulcer, gastric acid related problem and to treat the condition of acidity. तो ये सभी हो गए उसके BASIC USE की, जहाँ पे खासकर एसिड रिफ्लक्स का प्रॉब्लम, ज़्यादा स्टमक एसिड प्रोड्यूस होने के कारण और एक्सेसिव स्टमक एसिड के कारण होने वाला अल्सर, तो उसको ट्रीट करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। फिर हार्ट बर्न की जो कंडीशन होती है कि ज़्यादा एसिड प्रोडक्शन होने से यहाँ पे आपको हार्ट बर्न जैसा फील होता है, डिफ़िकल्टी इन स्वेलोइंग कि यहाँ पे एसिड रिफ्लक्स हो रहा है और समझो कि जलन हो रही है तो उसके कारण इसोफेगस के पोर्शंस भी डैमेज होती है, वहाँ पे स्वेलिंग हो सकता है कि जिससे आपको जब भी कोई खाना खाते हैं या फिर पानी पीते हैं तो उसको स्वेलो करने में डिफ़िकल्टी होती है, कई बार कफ हो जाता है, कफिंग रिफ्लेक्स भी देखने को मिलती है। एंड ये मेडिकेशन हेल्प करता है इसोफेगस एंड स्टमक को डैमेज होने से बाय स्टमक एसिड के ज़्यादा स्टमक एसिड आपका प्रोड्यूस हो रहा है तो वो स्टमक एसिड को कम करेगा और हेल्प करेगा स्टमक एंड इसोफेगस के जो डैमेज को बाय स्टमक एसिड। फिर प्रिवेंट करेगा ulcers and help to prevent the cancer of oesophagus कि ज़्यादा एसिड रिफ्लक्स होने के कारण जो इसोफेगस डैमेज होती है तो वहाँ पे आगे जाके फिर कैंसर भी हो सकता है। तो प्रॉपर टाइम पे समझो कि आप मेडिकेशंस लेके उसको ट्रीट कर देते हैं तो वो ये, ये सब प्रॉब्लम्स नहीं होते। तो ओमेप्राजोल के जो टैबलेट्स है वो ये सभी अलग अलग मेडिकल कंडीशन में यूज़ होते हैं। उसको डोज में आपको समझा देता हूँ कि जो स्टमक एसिड के प्रोडक्शन रिलेटेड जो प्रॉब्लम है कि एक्सेसिव प्रोडक्शन हो रहा है स्टमक एसिड का, जैसे कि जीईआरडी का प्रॉब्लम है, तो वहाँ पे ये 20 मिलीग्राम के टैबलेट्स जो है वो यूजुअली लिए जाते हैं ओडी, मतलब कि वंस अ डे, कि दिन में एक ही बार ये टैबलेट आप खाते हैं 100, या फिर रात को आप एक टैबलेट लेते हैं तो daily one OD once a day 20 milligram GERD के अंदर। उसी तरह से एसिडिटी के प्रॉब्लम में भी 20 मिलीग्राम इनफ रहता है। हार्ट बर्न की समझो कंडीशन है उस वक्त भी 20 मिलीग्राम जो है वो इनफ रहता है। तो ये हो गया एसिड रिलेटेड प्रॉब्लम्स के अंदर उसका सॉल्यूशन। फिर समझिए आप कि अल्सर का प्रॉब्लम है कि पेप्टिक अल्सर है, स्टमक अल्सर है, गैस्ट्रिक अल्सर है, डिओडिनल अल्सर जैसे प्रॉब्लम जो हम कहते हैं, तो वहाँ पे 20 मिलीग्राम बीडी, मतलब कि ये टैबलेट जो है वो आप दो बार लेंगे इस तरह से 101 अल्सर्स वगैरह के लिए, और नॉर्मल एसिडिटी वगैरह के लिए सिर्फ एक, या फिर आपके पास ये Omee-D का टैबलेट है कि जिसके अंदर ओमेप्राजोल मैग्नीशियम है, तो ये आप 100 इस तरह से ओ ओडी एक ही लेंगे दिन में कि जब आपको स्टमक अल्सर रिलेटेड प्रॉब्लम है।
कि gastric ulcer, stomach ulcer, duodenal ulcer, peptic ulcer जो वगैरह हम कहते हैं, तो सभी के अंदर उसका डोज ये रहेगा। सेम लाइक दैट आप इंजेक्शन भी यही डोजेस के तौर पे जो है वो पेशेंट्स को दे सकते हैं। फिर बात आती है कि उसके मैकेनिज्म, तो स्टमक के अंदर जो एसिड प्रोड्यूस होता है उसकी मैकेनिज्म आप समझो तो हमारे स्टमक के अंदर रहे जो उसका जो म्यूकस मेम्ब्रेन वगैरह तैयार होता है वहाँ पे, तो ये जो पेरिएटल सेल होते हैं, तो ये हो गए सेल का पोर्शन और ये सेल का अंदर का पोर्शन है और सेल के बाहर का पोर्शन, और यहाँ पे आ गया आपका स्टमक। तो यहाँ पे H2O plus CO2 के बीच में रिएक्शन होती है कार्बोनिक एनहाइड्रेस एंजाइम के कारण, वहाँ पे इन्वॉल्व होकर H2CO3 बनवाता है, वहाँ पे वो H2CO3 HCO3 minus और H प्लस में कन्वर्ट हो जाता है। HCO3 minus जो है वो ब्लड में चला जाता है और ये H प्लस जो है वो आपका आगे पहुंचता है आपके गैस्ट्रिक पिट के ल्यूमेन के अंदर, मतलब कि स्टमक के अंदर पहुंचता है। फिर ये जो ब्लड से आया हुआ ये जो क्लोराइड है वो पेरिएटल सेल से गुजर के यहाँ पे स्टमक के अंदर पहुंच जाता है। तो वहाँ पे स्टमक में देखो H प्लस भी पहुंच गया, Cl माइनस भी पहुंच गया। तो केमिस्ट्री जब आपने सीखी होगी तो आपको पता होगा कि H प्लस और Cl माइनस कंबाइन होके बिना बनाते हैं HCl, कि जिसको हम कहते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड। अब इसके लिए जो कोई ज़रूरत पड़ती है तो ये लाल कलर का जो पंप है जिसको प्रोटॉन पंप कहा जाता है, कि ये प्रोटॉन पंप क्या करता है, ये H plus and Cl minus को स्टमक की ओर पहुंचाने का काम करता है। कि जैसे हम पंप यूज़ करते हैं, कोई मोटर यूज़ करते हैं, तो वो समझो कि पानी के लिए भी हम मोटर यूज़ करते हैं तो वो नीचे से ऊपर की ओर वाटर को पंप करता है। उसी तरह से ये H plus and Cl minus को स्टमक के अंदर पंप करेगा जिससे HCl बनेगा। अब समझो कि ये ओमेप्राजोल के आप मेडिकेशंस लेते हैं तो ये ओमेप्राजोल क्या करेगा, ये जो प्रोटॉन पंप है उसको कंप्लीटली बंद कर देगा। अब प्रोटॉन पंप ही अपना काम नहीं कर पाएगा तो ना ही H प्लस पहुंचेगा ना ही Cl। अगर समझो Cl पहुंचता ही है फिर भी H प्लस के मौजूदगी में, H प्लस की गैर हाजिरी में HCl नहीं बनेगा, बिकॉज समझो कि Cl आ चुका है बट बिना H प्लस के हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनेगा नहीं, जिससे ये मेडिकेशंस लेने के बाद स्टमक एसिड का जो प्रोडक्शन है वो कम हो जाता है। उसके साइड इफेक्ट समझना जरूरी है कि उसके कारण आपको डायरिया हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, एक्सेसिव लेने से स्टमक पेन भी हो सकता है, फ्लैटुलेंस हो सकते हैं। तो फ्लैटुलेंस मतलब कि जो गैस ज़्यादा बनना, कि गैस समझो कि आपको ज़्यादा बनती है पेट में, तो उससे भी ये प्रॉब्लम होता है कि ओमेप्राजोल के टैबलेट्स एक्सेसिव खाने से स्टमक के अंदर आपका गैस फॉर्मेशन बढ़ जाता है। तो ये खास ध्यान रखिए कि गैस फॉर्मेशन इसके साइड इफेक्ट है कि और गैस फॉर्मेशन होगा तो आपको फ्लैटुलेंस होंगे। फिर हेडेक भी उसकी एक साइड इफेक्ट है कि सर दर्द वगैरह होना, नोजिया वॉमिटिंग होना, फिर डिजीनेस वगैरह होना, फीलिंग और बीइंग सिक, बोन फ्रैक्चर जैसे साइड इफेक्ट होते हैं, किडनी को डैमेज कर सकता है। और जो proton pump inhibitors मेडिकेशन की हम बात करते हैं कि जितने भी प्राजोल्स है, तो दूसरे प्राजोल्स की तरह ओमेप्राजोल के अंदर भी ये एक प्रॉब्लम है कि ज़्यादा लंबे समय तक उसको खाने से बॉन्स जो है वो आपके वीक हो सकते हैं और उसके कारण बॉन फ्रैक्चर हो सकता है, ये उसका एक साइड इफेक्ट है। फिर फिर ऑल फीलिंग और बीइंग सिक के आपको ऐसा लगेगा कि आप बीमार है या फिर बीमार हो रहे हैं, ऐसा फील होता है, किडनीज डैमेज कर सकता है। तो ये सब SIDE EFFECTS डेवलप होते हैं ओमेप्राजोल के कारण। दूसरे साइड इफेक्ट देखें कि अगर आप ओवरडोज उसका करते हैं, काफ़ी ज़्यादा डोज में उसको खा लेते हैं तो ब्लर विजन इस तरह से कि विजन आपकी ब्लर हो सकती है, कंफ्यूजन जैसा आपको फील हो सकता है, फिर ड्राइनेस आपको फील हो सकता है माउथ के अंदर, फ्लशिंग कि ये वाले रेड फ्लशिंग आप देखिए, ये सब कि रेडनेस जैसा हो जाता है आपके चेहरे के ऊपर, आपके स्किन्स के ऊपर, कि जिसको फ्लशिंग कहते हैं हम, सर दर्द होना, इंक्रीज स्वेटिंग। यहाँ पे ये डायग्राम के अंदर आप देखो तो ये पर्सन को काफ़ी पसीना देख सकते हैं बॉडी के ऊपर, तो पसीना जो है वो आपका बढ़ सकता है, इंक्रीज हो सकता है, रेड स्किन लेसन्स जैसा हो सकता है, और उसमें भी पर्पल सेंटर्स वाले ग्रीन रेड स्किन लेसन्स हो सकते हैं, रेड इरिटेटेड आई हो सकती है आपकी कि आइस के अंदर इरिटेशन होना अगर आप उसका ओवरडोज कर दे। ओवरडोज मतलब कि जैसे मैंने आपको समझा कि, कि 400 मिलीग्राम ओडी अल्सर वगैरह में यूज़ करते हैं और 20 मिलीग्राम जितना ओडी ये एसिडिटी में यूज़ करते हैं। बट समझो कि आप उसके बजाय तीन या चार टैबलेट दिन में खा लेते हैं, पांच टैबलेट खा लेते हैं, तो ऐसे कंडीशन में ये सब साइड इफेक्ट हो गया। टायर्डनेस जैसा फील होगा, वीकनेस जैसा फील होगा कि आपकी बैटरी लो हो रही है, ऐसा आपको फील होगा। तो ये सब SIDE EFFECTS डेवलप होते हैं ओमेप्राजोल के कारण। अब समझ लेते हैं उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के कौन से मेडिकल कंडीशंस में आपको उसको यूज़ नहीं करना। तो पहला तो आपको डायरिया हुआ है और डायरिया होने का रीज़न है क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया, तो ओमेप्राजोल ना खाए। विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है तो भी आप उसको यूज़ ना करें। आपके बॉडी के अंदर मैग्नीशियम कम है तो भी यूज़ ना करें, because omeprazole जो है वो आपके बॉडी के अंदर मैग्नीशियम जो है वो कम करवा सकता है। कि ओमेप्राजोल के साइड इफेक्ट है कि मैग्नीशियम जो है वो रिड्यूस कर सकता है बॉडी के अंदर, कि लंबे समय तक आप ओमेप्राजोल खाते हैं तो एक बार ज़रूर से मैग्नीशियम का लेवल चेक करवा लेना चाहिए। फिर आपको नेफ्राइटिस है इंटर स्टिटियल नेफ्राइटिस मतलब कि ऐसी बीमारी के जिसके अंदर किडनी के अंदर सूजन हो जाता है, इन्फ्लेमेशन होता है, वो भी यूज़ ना करें। फिर सी एल ई के जो पेशेंट है, S C L E, sub acute cutaneous lupus erythematosus का जो प्रॉब्लम है वो लोग भी उसको यूज़ ना करें। फिर एस एल ई के जो प्रॉब्लम जो हम कहते हैं सिस्टेमिक ल्यूपस इरिथ्रोमेटस की जो ऑटो इम्यून डिसीजेज होते हैं कि आप ही के बॉडी का इम्यून सिस्टम आपके बॉडी के हेल्थी सेल्स डैमेज करता है और आपको ऑस्टियोपोरोसिस है या फिर बॉन आपके ब्रोकन है, आपके बॉन्स वगैरह वीक है, तो ऐसे कंडीशन में भी ओमेप्राजोल को यूज़ नहीं करनी चाहिए, उसके अल्टरनेटिव आपको यूज़ करनी चाहिए। अल्टरनेटिव्स क्या होते हैं, तो यूजुअली proton pump inhibitor का दूसरा अल्टरनेटिव बनता है हिस्टेमाइन एच टू रिसेप्टर एंटागोनिस्ट के, जिसके अंदर आप रेनिटिडिन वगैरह है, फेमोटिडिन, निजाटिडिन वगैरह जो टिडिन वाले जो मेडिकेशन है और उसमें रेनिटिडिन है, फेमोटिडिन है वगैरह जो है वो ज़्यादा पॉपुलरली यूज़ किया जाता है, तो वो अल्टरनेटिव यूज़ कर सकते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान हम बात करें तो प्रेगनेंसी में दूसरे पीपीआईज के कंपेयर में ओमिप्राजोल की जो है वो सेफ है। अब तक ऐसे कोई एविडेंस नहीं है कि जिससे कोई प्रेगनेंसी के अंदर कोई कॉम्प्लिकेशंस हुए हो। एंड उसका स्पेशली ये लोअर डोज वाला मेडिकेशंस आता है कि ओमीजेड टेन करके, कि ओमेप्राजोल का ये 10 मिलीग्राम का जो टैबलेट आता है कि जो आप वन सेट डे लेते हैं। फिर बात करें कि मेडिकेशंस तो चलो है ओमेप्राजोल, बट आपको समझो कि प्रेगनेंसी के अंदर एसिडिटी वगैरह हो रही है तो आपको दूसरा भी एक ऑप्शन है कि आप होम रेमेडीज़ वगैरह कर सकते हैं, कि मिल्क वगैरह आप ले सकते हैं कि जिससे भी एसिड रिफ्लक्स जैसा नहीं होगा, हार्ट बर्न नहीं होगा, कि जो विदाउट टेकिंग मेडिसिन, या फिर आप जो सिंपल एंटासिड सिरप्स आते हैं कि जिसके अंदर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड्स होता है और डायमेथिकॉन होते हैं, सिमेथिंग, जिसको हम कहते हैं एंटासिड सिरप या फिर मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहा जाता है, तो वो भी आप ले सकते हैं प्रेगनेंसी के दौरान कि फ्लैटुलेंस भी आपको नहीं होंगे प्रेगनेंसी के दौरान और एसिडिटी के भी प्रॉब्लम्स नहीं होंगे, डाइजेशन जो है वो आपका काफ़ी आसान करवा देगा। तो ये था हमारा VIDEO LECTURE on OMEPRAZOLE. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL को, test series and VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल है, STUDY MATERIAL and test series, तो डाउनलोड करिए आप PHARMAROCKS Android application on Google Play, Apple iPhone app on App Store. Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.